हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. तो कल आप लोग देखे कि Jishu आ चुका था और उसके बाद अपना सामान वामान जिया के लिए क्या क्या लाया वो सब देखिए और उसी के आगे से अभी कंटिन्यू करते हैं। तो यहाँ पे Jishu के लिए नाश्ता बना रहे हैं। Jishu आए, कुछ स्पेशल ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो रात में ना मटर फुला दिए थे छोले के लिए। तो यहाँ जार में ले लिए थे थोड़ा सा जीरा, गोल मिर्च है, लहसुन है और प्याज है और कुछ भी नहीं है। जीरा गोल मिर्च आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं छोले मसाले डाल के, तो आप ना इससे भी बना सकते हैं। वैसे मेरा अपना मानना है कि थोड़ा सा जीरा गोल मिर्च डाल देने से ना पूरा टेस्ट ही एकदम चेंज हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है। तो यहाँ पे मटर मेरे ख्याल से गल गया होगा क्योंकि हद से ज़्यादा इसको सीटी लगाएं। फ़िलहाल इसको साइड में करके कढ़ाई चढ़ा चुके हैं, प्याज काट रहे हैं, दोनों काम एक साथ हो जाएगा। और बच्चे यहीं पर मेरे सर पे ही ना घूम घूम के आके बैठ रहे हैं। अभी Jishu जैसे एक दो दिन तक जब आता है ना तो फिर तो कहीं नहीं जाता है, यहीं पर बैठ के और पूरी जो कहानी होती है वो सब बताता रहता है कि हाँ ऐसा हुआ वैसा हुआ। उसको ना नींद भी नहीं आएगा। ये होता है ना कि बच्चे रात भर का सफ़र करते हैं तो सो जाते हैं, ये ये अभी ऐसे नहीं सोएगा, पूरी जब कहानी बता देगा और उसके बाद ही। <laughs> तो यहाँ पे जैसे ही तेल डालने लगे तो देखे कि इसमें तो तेल है ही नहीं। और अधिकतर ऐसे होता है जब आप ना काम करने स्टार्ट करिए ना तभी कोई चीज़ ख़त्म हो जाता है। और गलती मेरी भी रहती है कि जब हम बनाते रहते हैं अगर ख़त्म हो गया तो तुरंत का काम तुरंत कर लेना तो वो हो जाता है, नहीं तो फिर उसको अगर टाल दीजिए तो फिर वो टलाया जाता है। तो बस यहाँ पे सरसों का तेल भर दिया और मैं जो है छोले ना सरसों के तेल में बना रही हूँ क्योंकि मुझे सब्जी वब्जी सब चीज़ सरसों के तेल में अच्छा लगता है। और एक चीज़ की ना जैसे कि हम लोग को बचपन से आदत भी है ना कि सरसों के तेल में तो वही अच्छा लगता है, रिफाइंड में कभी बना लीजिए ना तो अजीब सा लगता है, ऐसा लगता है कि अरे नहीं अच्छा नहीं बना है, क्या चीज़ का है, ये हो जाता है, आदत हो जाती है। तो बस जैसे ही तेल गर्म हुआ इसमें डाल दिए थे तेज़पत्ता और प्याज अभी लाल हो रहा है। उतने देर में मसाले यहाँ पे जो पिसे हुए थे उसमें छोले मसाले डाले। तो हम सोचे थे ना दो पैकेट लेकर आए थे कि मुझे लगा था कि इसमें बहुत थोड़ा सा है और फिर जब कम पड़ेगा तो वो वाला डाल देंगे, लेकिन जब पैकेट खोले ना तो उसमें बहुत सारा था, कुछ एक्स्ट्रा ही था। तो छोले मसाले डाल दिए, लाल मिर्च डाल दिए, हल्दी डाल दिए, नमक नहीं डाले क्योंकि याद था कि जब हम ना मटर चढ़ा रहे थे ना तो उसमें नमक डाल दिए थे, लेकिन हल्का नमक इसमें डालेंगे, नमक डाल देंगे तो मसाला जल्दी से भुन जाएगा। तो प्याज जैसे ही लाल हुआ इसमें मसाला डाल दिया और एक बार में सारा मसाला अगर डाल दीजिए ना तो एक तो ये हो जाता है कि फिर बाद में भूलने की कोई बीमारी, भूलने की कोई बीमारी यानी भूलने का कोई चांस नहीं रहता है कि कोई मसाला स्किप हो गया। और मसाला ना फूल जाता है तो उसका जो टेस्ट होता है वो और अच्छा आता है।
तो यहाँ पे जैसे ही मसाला भुना, इसमें डाल दिए थे टमाटर, एक छोटा सा टमाटर डाल दिए थे और इमली नहीं था तो इसीलिए टमाटर डाल दिए। अगर आपके पास इमली होगा तो इमली डाल दीजिए, छोले में ना इमली का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो जैसे ही कुकर का ढक्कन खोले तो मटर ना अच्छे से गला नहीं था, आधा जो मटर था वो गल चुका था और आधा तो बिल्कुल भी नहीं गला था। तो ये मसाला है ना जो भून के रखे थे तो इसी में डाल दिए हैं और एक साथ सीटी लगाएँगे तो इससे क्या होगा कि जो छोले वो पक भी जाएँगे, यानी खौल भी जाएगा और मटर के अंदर जो मसाला है वो भी चला जाएगा और जो मटर नहीं गला होगा वो भी गल जाएगा। तो जब तक उधर वो सब तैयार हो रहा है तब तक हम बर्तन धोना शुरू कर दिए थे। बर्तन ना जब कभी जैसे बच्चे आते हैं तरह तरह का बनता रहता है, काम करते रहिए ना तो बर्तन बहुत निकलता है। और ऐसे तो जैसे सवेरे का टाइम क्या होता है ना खाली रहता है, ये ऑफिस चले जाते हैं, जिया स्कूल चली जाती है, तो ज़्यादा कुछ काम नहीं होता है, तो एक दो बार का जो बर्तन है वो धुलता निकल जाता है। लेकिन अब ऐसा है कि भाई बार बार कुछ ना कुछ होगा तो बर्तन निकलता है। साथ ही साथ में जो बर्तन धो के रखे थे बास्केट में लगे हाथ इसको भी रख देते हैं। यही चीज़ ऐसा है ना कि जल्दी होता नहीं है काम, जैसे भरता जाता है भरता जाता है, फिर एक वो एक टाइम आता है जब बिल्कुल भी स्पेस नहीं होता ना, तब जाके कहीं खाली होता है। तो अभी वैसा ही हुआ, स्पेस था ही नहीं, तो इसीलिए सारा बर्तन ना बर्तन स्टैंड में लगा चुके हैं। और उसके बाद ना सीटी भी काफ़ी लगा दिए, तीन चार सीटी लगा चुके हैं। और उसके बाद उसको साइड में करके कढ़ाई चढ़ा चुके हैं और बच्चे यहीं पर हैं और देख लीजिए कितना हमारे यहाँ हल्ला होता है।
पैसा कमाने की और ज्ञान लेने की कभी कोई एज नहीं होती है।
तो Jishu की इस बात से तो हम एग्री करते हैं कि सही बात है, ज्ञान लेने की ना कोई एज नहीं होती है। कभी भी जब भी आपका मन करे कोई भी चीज़ सीखने, और हर कोई ना परफेक्ट नहीं होता है, कोई किसी काम में परफेक्ट होता है, कोई किसी काम में परफेक्ट होता है, तो सीखने में ना कोई बुराई नहीं है, चाहे आपकी जो भी एज हो। तो बात तो एग्री है। तो यहाँ पे बात चल रहा था पैसे पैसे पैसे, आजकल की दुनिया में ना पैसा ज़रूरी है। तो यहाँ पे बात यही चल रही थी, Jishu कह रहा था कि मम्मी लाइफ में ना पैसा बहुत ज़रूरी है, और हम कह रहे थे पैसा नहीं ज़रूरी है, फैमिली ज़रूरी है। अगर फैमिली है बेटा तो पैसा बहुत इंसान कमा लेगा, पैसे के पीछे नहीं दौड़ना, उसको हम वो चीज़ समझा रहे थे। और ये उल्टा ना हम ही को समझा रहा था। और देखिए यहाँ पे जिया Jishu सब लोग हैं हम लोग के साथ। बस ये चीज़ है ना कि एक कोई टॉपिक उठ जाए और उस पर तो हम लोग घंटों लड़ाई झगड़ा कर सकते हैं। लेकिन एक चीज़ हम कहेंगे, आजकल की दुनिया में ना आप देख ही रहे हैं यूट्यूब पे भी सब चीज़ लोग अपनी लाइफ बर्बाद कर ले कर कर ले रहे हैं इस पैसे के चक्कर में कि पैसे की चाह इतनी गंदी होती है ना।
कि बस उसके लिए इंसान अपना फैमिली सब चीज़ आपके सामने ही है, बहुत ही ज़्यादा हो रहा है। तो पैसे को ज़्यादा अहमियत मत दीजिए, फैमिली को पहली अहमियत दीजिए, फैमिली बहुत ज़रूरी है, पैसा तो बाद में भी आ जाएगा। तो यहाँ पर बस मेरा पूड़ी बेलना स्टार्ट हो चुका है और इन लोग की बातचीत में ना ये बस मेरा काम जो धीरे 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 हो रहा है। और ऐसे अगर ये लोग नहीं रहते तो बहुत जल्दी जल्दी बेल बाल के हम ना सब छान उन के रख देते। और इन लोग के चक्कर में क्या हो रहा है ना कि अभी धीमी आंच पे कर दिए थे, तेल उतना अच्छे से गर्म नहीं हुआ था। एक बार गर्म हो गया था फिर ठंडा हो गया। और ये जो हम लोई बन जो पूड़ी बेल बेल के रखे थे ना वो भी आपस में पूरा मिक्स हो गया था, तो हमको दोबारा फिर बेलना पड़ा था। तो यही होता है बच्चों के साथ ना, और टाइम का तो एकदम ही नहीं पता चल रहा है, कोई काम भी नहीं हो रहा है और टाइम भी जो जल्दी से निकल जा रहा है तो वो निकल ही जा रहा है। तो साथ में यहाँ पे ना हम वो देखे तो छोले का जो मटर है ना अभी भी नहीं गला था, तो उसको एक दो सीटी ना और लगा देंगे, हो सकता है कि उसके बाद गल जाए। वैसे मटर ना आ, मटर के साथ ये प्रॉब्लम होती है, अगर अच्छा मिल गया तो मिल गया। वैसे हम इनको बोलते हैं हमेशा कि मटर जब भी लीजिए ना तो बड़ा बड़ा दाना देख के लेना चाहिए, जो छोटा वाला होता है ना वो वाला नहीं लेना चाहिए, ये आप लोग भी ध्यान दीजिएगा। जो छोटा वाला होता है ना वही जल्दी गलता नहीं है। तो यहाँ पे देखिए तो पूड़ी ना आपस में पूरा मिक्स हो गया था। उसके बाद फिर से बेले हैं और यहाँ पे छान के रख दिए हैं। यहाँ पे छोले भी बन के एकदम तैयार हो चुका है। जिया जा रही थी खाने, Jishu अभी नहीं खा रहा था। उसके बाद फिर थोड़ा देर बाद हम लोग यहीं पर बैठ गए थे। Jishu को हम बोले नाश्ता कर ले बेटा, तो नहीं यहाँ पे अब झूला, अब पहले तो हम और जिया ही झूले पे बैठते थे, फिर अब Jishu भी आ गया। ये शाम का टाइम है और ये अंडे की ट्रे लेकर आए थे ना, तो यहाँ पर हम लोग अंडा चेक कर रहे हैं कि अंडा सही है कि नहीं, क्योंकि अंडा जब भी फोड़े ना तो पता नहीं चलता है कि अच्छा है कि नहीं अच्छा है। अगर पानी में अंडा डूब गया तो यानी अच्छा है अंडा, और अगर तैर रहा है ऊपर आ गया तो यानी अंडा ख़राब है।
तो आज ना सुबह से लेके अब शाम हो रही है, शाम का साढ़े पाँच हो रहा है, लेकिन बारिश ना रुकने का नाम ही नहीं ली। सुबह से लगातार बारिश हुई है और आज हमको ना सुबह से टाइम भी नहीं मिला कि हम वीडियो की एडिटिंग कर सके। तो आधा एक घंटा लेट है, ये लोग भी सोए थे, Jishu और जिया दोनों, क्योंकि Jishu तो रात भर का सफ़र करके आया था। तो वो पहले हमसे बोला ना कि मम्मी हमको नींद नहीं आएगा, तो मेरे ही गोद में लेटा हुआ था, मैं उसका सर ऐसे ऐसे कर रहे थे, दबा रहे थे और वो सो गया था गोद में। तो Jishu भी एक आध घंटा सोया, जिया भी सो गई और हम आधा घंटा पौन घंटा <laughs> हम ज़्यादा देर नहीं सोए, क्योंकि ये भी ऑफिस गए ना, इनको दोपहर में भी बुखार हो गया था। फिर दवा ववा खाए, थोड़ा सा आराम किया और उसके बाद फिर ये गए हैं। अब Jishu को अभी चाहिए कुछ पीने के लिए, मम्मी कुछ पीने के लिए दे, क्या दे पीने के लिए, बारिश हो रही है। तो जिया गई है लेने के लिए कॉफ़ी, हम बोले पहले इसको कोल्ड कॉफ़ी बना के दे दो।
वो कोल्ड कॉफ़ी पी ले तब तक अभी ये आएँगे और इनको बोले हैं कि आते समय ना मकई मिलेगा तो मकई लेते आइएगा, यानी कि भुट्टा, क्योंकि Jishu भुट्टा खाता है शौक से। उसके बाद फिर देखते हैं कि क्या होता है क्या नहीं होता है। आज तो पूरा घर ही एकदम फैला हुआ है और कोई ना काम टाइम पे हो ही नहीं रहा। देखिए इधर भी लाइट जला के सर गायब है। अच्छा बाहर खिड़की बना रहा है, ये देखिए इसकी खिड़की का जो जाली है ना वो ऊपर से खुला हुआ है, जिसकी वजह से ना छिपकली बहुत आती है इसके रूम में। तो इसको हम सुबह से ही बोले, हम बोले बेटा इनको तो टाइम नहीं मिल रहा है, तुम कर लो, तो अब जाके कहीं कर रहा है। छिपकली को भगा दिए थे, फिर किए हो
हाँ। वो नहीं चली वहाँ पे।
तो हो गया, तो क्या कर रहा है?
अभी नहीं हुआ। कर रहा हूँ चली तो
अच्छा डर लग रहा है का? हट चलिए घर के यहाँ पर।
अरे कर रहे ना। बारिश हो रहा है तो, तो
चप्पल पहन लिया करो बेटा, चप्पल पहन लो, बरसात है।
क्यों करंट लगेगा क्या इसमें? इसमें करंट लगेगा जो चप्पल पहना।
अरे चप्पल से उससे क्या करंट से मतलब है, बरसात का टाइम है। ऊपर वाला टाइट करो, सिर्फ ऊपर वाला कॉर्नर में। हाँ
वो तो अंदर से होगा। एक चीज चली जाएगा वो भी है।
हाँ तो भगा लो फिर। मिल गया तो जिया दरवाजा खोल दो, पापा भी आते होंगे बेटा। पूरा इधर ना पैर ही पैर हो गया है, इसीलिए हम ये वाला दरवाजा ना बंद कर दिए थे, लेकिन आज खोलना पड़ रहा है क्योंकि ये लड़का बार बार आना जाना आना जाना मचा रहा है। पूरा इधर पैर का निशान पड़ा। और ये दोपहर में दवा खा के गए, पानी का बॉटल सब यहीं पर है और अंधेरा अंधेरा से आ रहा है क्योंकि सब जगह का ना लाइट ही बंद <laughs> सब जगह का लाइट बंद है, सब जगह का अंधेरे में ही वीडियो बना रहे हैं, बिजली बचा रहे हैं। लो।
तो यहाँ पे जिया ना Jishu को कोल्ड कॉफ़ी दे रही थी और बोल रही रही है कि हाँ भैया हम बनाए, बहुत अच्छा बना देते हैं, तो वही चीज़ वो गुस्सा आ रहा है और साथ में इन लोग अपना हँसी मजाक भी करें। तो ये भी आ चुके हैं ऑफिस से। तो अंडा ना जब Jishu लोग चेक किए ना तो उसके बाद हम चार अंडा चढ़ा दिए थे कि उबलने के लिए, इनको बुखार था तो हम सोचे कि ये आएँगे तो गर्मा गर्म ये भी खा लेंगे और Jishu भी खा लेगा, हम लोग सब लोग थोड़ा थोड़ा खा लेंगे क्योंकि पेट भरने वाली चीज़ तो है नहीं। और साथ ही साथ में ये लेकर आए थे मकई, तो अभी मकई भी भुनेंगे। तो बस यहाँ पे अंडा छीलने की तैयारी में हो गए और एक अंडा ना फट गया था, वो पता नहीं कैसे। तो Jishu बोल रहा है कि मम्मी इसमें नमक नहीं डाली थी, हम कहे नमक मेरा ध्यान से ही उतर गया था, नमक डाल दीजिए ना तो अंडा फूटता नहीं है, तो मेरे ध्यान से ही उतर गया था। तो बस यहाँ पर अंडा छिल रहे हैं, उसी के साथ साथ हंसी मजाक भी हो रहा। बहुत ज़्यादा गर्म था तो हमसे छीला नहीं जा रहा था, तो ये बोले ना कि पानी में डाल दो, तो पानी में डाल देने से क्या होता है ना, बड़ी जल्दी ठंडा हो जाता है, तो फिर मज़ा नहीं आता है गर्मा गर्म खाने के लिए। उसके बाद हम आ चुके थे किचन में, तो ये साथ में लेकर आए थे मकई और केला भी ले आए थे कि बच्चों को अगर छुटुर पुटुर मान लीजिए भूख लगा कुछ खाना होगा तो अपना लेके खा सकते हैं। वैसे तो केला वाला ना हम जल्दी नहीं मंगाते हैं, क्योंकि जिया को ये चीज़ है ना कि सर्दी बहुत जल्दी पकड़ लेता है और जैसे मौसम भी चेंज हुआ है तो इस वजह से, लेकिन Jishu खाता है, उसकी हैबिट है, वहाँ पे भी खाता है, तो इसीलिए ले आए थे। तो चलिए यहाँ पे मकई तो पूरा छील लिए हैं और सोच रहे हैं ना दोनों गैस पे एक साथ चढ़ा दे ताकि हम लोग चारों लोग ना एक साथ बैठ के फिर मकई खाएं। तो यहाँ पर हम मकई अपना भून ही रहे थे, तब तक बच्चे आ गए हैं Jishu से मिलने के लिए। बस पता चलता है कि हाँ आ गया तो उसके बाद आ जाते हैं।
तो बच्चे आए थे ना, तो Jishu और जिया दोनों लोग उधर ही चले गए हैं। तो इधर अंधेरा है तो इधर थोड़ा सा लाइट लगा देते हैं। हम्म। मकई तो भून लिए थे और खाया भी नहीं, मकई चला गया, बोला कि आके ना फिर खाएंगे। अरे लाइट नहीं है, आजकल वोल्टेज अच्छा रहता है ना तो पता ही नहीं चलता है कि लाइट है कि नहीं है। तो दोनों ही गैस पे ना रख दिए थे ताकि एक साथ ही मकई सब भून जाए। तो वो लोग तो चले गए हैं और इनको दे देते हैं मकई खाने के लिए।
उसके बाद ना सब लोग शाम को नाश्ता ही इतना हैवी कर लिए थे कि किसी का खाना खाने का मन ही नहीं कर रहा था, क्या बनाएं क्या बनाएं। तो दूध रखा था काफ़ी दिन का जैसे पड़ा हुआ था, तो यहाँ पे पनीर बना रहे हैं, पनीर का पराठा बनाएंगे। और आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करते हैं। बाय बाय, अल्लाह हाफ़िज़।